नमस्कार किसान साथियों, jevikkheti यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज हम आए हैं गुलाब के फूल के बगीचे में, जो शिव नारायण जी जो ठन्ना है, फतेहगढ़ रहने वाले हैं, जिला मंदसौर से हैं, एमपी से। तो इनसे हम जानकारी लेंगे कि ये गुलाब का फूल कैसे बोया जाता है और इसकी ग्रोथ कैसे बढ़ती है। तो इससे पूरी जानकारी लेंगे कि किसान साथी अच्छे से जानकारी लेंगे। तो सर, ये गुलाब की खेती आपने कब स्टार्ट करी थी, कितने साल हो गए आपको करते करते?
करीबन ये मान के चलो बीस साल हो गए करीब बीस साल गुलाब की खेती करते करते।
बीस साल। अच्छा, थोड़ा ज़ोर से बोलना है ना।
हाँ।
गुलाब की खेती बीस साल हो गए करते करते आपको।
जी सर, बीस साल हो गए।
अच्छा, तो सर ये कितने मतलब कितने एकड़ का लगा रखा आपने?
ये करीबन एक एकड़ के समथिंग ही होगा।
एक एकड़, यानी कि एक से डेढ़ बीघे,
जी। पौने दो बीघे टच में।
पौने दो बीघे के टच में, आधा एकड़ ही मतलब आधा एकड़ के।
हाँ।
तो सर इसमें जैसे कि आपने जब पौधा लगाया था तो कितने कैसे लगाया था और शुरुआत कैसे हुई थी इसकी?
इसकी पौधे कटिंग करके और उसके बाद उस पौधे को छः महीने तक एक जगह रखना पड़ता।
हम्म हम्म
उसके बाद उसकी पूरी ग्रोथ होने के बाद पौधे करने के बाद उसको दूसरी जगह लगाया जाता है। और चार और छः के गाले में इसको बोया जाता है और इसकी समय समय पे निंदाई गुड़ाई, दवाई का रख रखाव और पानी का पर्याप्त
अच्छा सर। हम्म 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 पानी पर्याप्त तो चाहिए।
जी।
अच्छा सर, तो जिस सर जैसे कि आपने पौधा लगाया था तो उस जिस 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 टाइम पे आपने पौधा लगाया था उस टाइम पे आपने जैसे कि ये पौधा लगा रखा आपने अभी, है ना, तो ये कब मतलब यहाँ से इसको जब भी इसको स्थान परिवर्तन करेंगे तो कितने दिन में करेंगे आप?
जी। इसका करीबन ये मान लो पाँच से छः महीने।
पाँच से छः महीने में करेंगे।
जी।
उसके बाद ये फूल कितना बड़ा हो जाएगा, उसके बाद इसके फूल आने लग जाएंगे?
इसके करीबन एक से डेढ़ महीने के बाद इसका फूल चालू हो जाएगा।
अच्छा, जब अपन शुरुआती में लगाएंगे तो छः महीने उसी स्थान पे रखना पड़ेगा अपने को।
जी।
जैसे आपने यहाँ पे बो रखा है, देखिए साथियों यहाँ पे बो रखा है इन्होंने, ये कम से कम दो या तीन मेत के डंठल हैं जो यहाँ पे बो रखे हैं। तो इनको छः महीने यहीं पे रखेंगे। उसके बाद क्या करेंगे का चार बाय दो बाय के घेरे में इसको बो,
चार बाय हाँ तीन बाय चार।
तीन बाय चार के घेरे में इसको बो देंगे। जो आप इस तरीके से देख रहे हैं इन पौधों को इस तरीके से बो देंगे। उसके बाद कितने दिन बाद इसके फूल आने लग जाएंगे सर वहाँ बोने के बाद?
ये करीबन पैंतालीस दिन मान के चलो आप।
पैंतालीस दिन में आने लग जाएंगे। ठीक है सर। तो सर जैसे कि अब अगर कोई किसान साथी अगर ये फूल बोता है गुलाब का तो इसको प्रॉफिट है कि नहीं है, कि या फिर बरसात में इसकी जड़ें जैसे कि ज़्यादा पानी गिर जाए उससे नुकसान है कि ठंड के कारण नुकसान है, कोई नुकसान है इस चीज़ का?
इसमें सिर्फ पाले से इसका ग्रोथ ख़त्म होता है, बाकी और कोई परेशानी नहीं इसमें
अच्छा, जब जल भराव से, जल भराव से कोई परेशानी नहीं होता है, केवल जो ठंड गिरती है पाला गिरता है उससे समस्या होती है।
नहीं होता है, नहीं। जी जी।
अच्छा सर, तो जैसे कि आपने साल भर जैसे कि छः महीना आठ महीने में ये पौधा ग्रोथ होने लगता है, फूल आने लग जाते हैं, तो मतलब एक जैसे कि आधा एकड़ में आपने बो रखा है तो आप एक महीने का प्रॉफिट क्या हो जाता है इसका?
करीबन पच्चीस से तीस हज़ार करीबन।
पच्चीस से तीस हज़ार रुपये मतलब प्रति महीना की इनकम होती है, खर्चा काटता सब,
नहीं नहीं, पूरी महीने की इनकम है। नहीं, खर्चा कटने के बाद खर्चे सहित होता है, उसके बाद कम मिलता है, क्योंकि मार्केट के ऊपर निर्भर है।
खर्चा कटने के बाद। हाँ अच्छा, तो मार्केट क्या रहता है सर इसका?
इसका कम से कम तीस रुपये से लगा के और सौ रुपये टच में रहता है।
तीस रुपये से लगा के सौ रुपये टच में रहता है।
जी।
अच्छा सर तो इसमें एक महीने जैसे कि आपके पचास हज़ार रुपये इनकम हुई तो आधी आधी इनकम इसमें चली जाती है कि नहीं, ऐसी नहीं जाती है?
नहीं, कम से कम मान के चलो तीस से पैंतीस परसेंट वापस चली जाती है, बाकी अपने रही।
अच्छा मतलब पैंसठ परसेंट, साठ पैंसठ परसेंट अपने को मिलता है।
हाँ जी।
तीस से पैंतीस मतलब कि पच्चीस से तीस हज़ार रुपये इसकी प्रति माह इनकम है आपकी इससे।
इनकम है।
बहुत अच्छी बात है सर आपने। आप देख सकते हैं कि साथियों की ये गुलाब के फूल इन्होंने बो रखे हैं। मतलब बीस साल से खेती कर रहे हैं किसान। और सर इसमें क्या क्या फर्टिलाइज़र देने पड़ते हैं? मतलब अपने जैसे कि
जैविक और देशी गोबर चाहिए।
हाँ देसी गोबर।
जी।
अच्छा अच्छा। तो इस रासायनिक पूरा चाहिए।
और इसके बाद रासायनिक पूरा चाहिए।
तो रासायनिक में क्या क्या चाहिए?
जी सर। ये अक्सर नाइट्रोजन की मात्रा नहीं चाहिए इसको, सिर्फ पोटाश और फास्फोरस और कैल्शियम।
हम्म हम्म हम्म। फास्फोरस और कैल्शियम। अच्छा अच्छा। ठीक है सर, आपको धन्यवाद जानकारी देने के लिए। तो साथियों, आप देख सकते हैं कि ये गुलाब के फूल हैं, पच्चीस से तीस हज़ार रुपये महीना कमाते हैं। और इनकी जैसे एक बार अगर आप ने मेहनत कर ली है अच्छे से तो बहुत अच्छे तरीके से अपन इनसे इनकम कर सकते हैं। तो मज़दूर से तुड़ाई की जाती है सर आपकी?
हाँ जी, मज़दूर, डेली मज़दूर आते हैं।
डेली मज़दूर आते हैं। ठीक है सर। साथियों शिव नारायण जी धाकड़, जो ठन्ना साहब है हमारे, इन्होंने बहुत अच्छे से जानकारी दी है और मैं भी चाहता हूँ कि बहुत अच्छे से जानकारी दें और इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि ऐसी हेल्पफुल वीडियो मैं हमेशा बनाता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।